कैमरामैन फोकस करो, गंजड़िया का बाप आ रहा है। बाकी आज हम बात करने वाले
हाय हाय हाय
बाकी आज हम बात करने वाले हैं पवन सिंह के इस वाले गाने के बारे में, आई हो दादा कइसन पियवा के चरितर बा टू आया है, जो कि आप लोगों ने पहले इस गाने को सुना होगा।
आई हो दादा कैसन पियवा के चारितर बा।
और उसके बाद काफी सालों के, मतलब आठ दस सालों के बाद टू आया है, आई हो दादा कइसन पियवा के चरितर बा।
आई हो दादा कैसन पियवा के चारितर बा।
दोनों गाना में बहुत सा कॉमन चीजें हैं, जैसे कि उसमें चोली की बात हो रही थी, यहाँ भतार का बात हो रहा है। लेकिन अगर दोनों गाने से इन दोनों वर्ड को हटा दिया जाए तो गाना बन जाता है एक नंबर, मतलब परफेक्ट गाना हो जाता है बिना किसी अश्लीलता का। लेकिन जरा आप सोचिए कि इस गाने में अगर भतार नहीं भी होता तो बताइए क्या गाना नहीं चलता। बाकी ये गाना एक तरफा है, अगर सिर्फ और सिर्फ एक चीज को हटा दिया जाए, थोड़ा सा अश्लील लग रहा है भतार के कारण ऑडियो में। बाकी अगर वीडियो पे जाइएगा तो भाई वीडियो तो किसी के सामने आप नहीं देख पाइएगा। वीडियो में पूरा छिया लेदर कर दिया गया है इस गाने के साथ, मतलब क्या बताएं, मतलब पोटी कर दिया गया पवन सिंह के द्वारा। अरे भाई करना ही है हिसाब, तो कैमरे के पीछे तुम जो कुछ कर लो भाई, उससे तुमको कोई मना ही नहीं करने वाला है। लेकिन बताओ कैमरे के सामने इन सब हरकतों से ऑडियंस का दिल को जो है ना कचुटा देते हो यार। तो बताओ तो क्या क्या निकलेगा इस मुंह से, क्या तारीफ चाहते हो बताओ। बाकी गाना तो एक तरफा है, तारीफ है। बाकी इस गाने के बारे में अगर बात की जाएगा तो गाना भाई आते ही ना पांच लाख छह लाख दो घंटा में चला गया था और बीस नंबर पे ट्रेंड कर रहा था। और अगर स्थिति अभी का बात करें उस गाने की स्थिति के बारे में, तो अभी 16 लाख यानी कि 1.6 मिलियन चल गया है और चार नंबर के साथ ट्रेंड कर रहा है। और वीडियो का क्वालिटी, उसका तो क्वालिटी का भाई एकदम मतलब कहना ही नहीं है, बेहतरीन क्वालिटी के साथ आया है वेव म्यूजिक पे ये गाना और एक तरफा गाना है। लेकिन बस दुख इस चीज का ही है कि उसमें इन सब शब्दों का क्यों इस्तेमाल करना, थोड़ा सा खराब लगता है। वीडियो को भी नहीं छोड़े, वीडियो में भी इतना गंध मचा दिए हैं कि वीडियो तो भाई देख ही नहीं सकता है कोई। अरे भाई इतना अश्लीलता के साथ वीडियो परोसते हो, बताओ तो कोई भी आदमी अपने फोन में ये देखेगा कि पवन सिंह का गाना आया है नया। बताइए आप ही का कट्टर फैन अगर देख रहा है वीडियो कि पवन सिंह का नया गाना आया है और उधर से उसकी मम्मी झाड़ू लगाते हुए खड़ी हो गई कि क्या देख रहे हो बेटा, ये पवन सिंह का गाना है, ऐसा होता है पवन सिंह का गाना। तो बताइए तो क्या इमेज रह जाएगी आपके फैन का अपनी मम्मी के सामने। बताइए, सोचिए, समझिए और विचारिए, इन सब चीजों का क्या हमारे समाज में जरूरत है। बाकी विदा लेना चाहेंगे, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक ले नमस्कार, प्रणाम, जय मगध, जय बिहार।